चार जून के बाद से छप्पन इंच के सीने को कमजोर करने की साजिशें हो रही हैं। राजनीतिक गलियारे में देश के शेर को बूढ़ा बताया जा रहा है। नेता तो नेता, अब तो Shankracharya के रडार पर PM Modi आ चुके हैं। सत्ता में आए दस साल बीत चुके हैं, लेकिन गौ सेवा की बात करने वाले धर्म से सनातनी PM Modi अब तक गौ को राष्ट्रमाता का दर्जा नहीं दिला पाए, जबकि उन्हीं के पाले से आने वाले एकनाथ शिंदे ने बाजी मारते हुए गौ को राज्यमाता का दर्जा दे दिया। और ऐसे में क्या शिंदे के अलावा और किसी का छप्पन इंच का सीना नहीं है? PM Modi के प्रति Shankracharya की ये बेरुखी क्या कहती है? धर्मपथ पर चलने वाले देश के कर्मशील प्रधानमंत्री क्या अपने कर्तव्यों से भटक चुके हैं? अब कौन से रूप PM Modi का भी देखना बाकी है। इसी पर बोलते हुए आनंद धाम के पीठाधीश्वर परम पूजनीय सदगुरु श्री रितेश्वर महाराज ने 120 करोड़ हिंदुओं को हिंदू हृदय सम्राट की रियल पिक्चर दिखा दी, वो भी सिर्फ और सिर्फ Dharm Gyan पर। बिल्कुल, और आपकी गिनती ऐसे पीठाधीश्वर और धर्माचार्यों में होती है जो धर्म पर, सनातन पर भी बोलते हैं, साथ ही साथ राजनीति पर भी बोलते हैं। पिछली बार जब आपका इंटरव्यू लिया था तो आपने कहा था कि धर्म में राजनीति पे ना बोला जाए, फिर भी आप धर्म करें तो ऐसा मुमकिन नहीं है। अ, अ, धर्म, राजनीति के बगैर धर्म अधूरा है। आज आप एक भारत के भविष्य की तस्वीर लिखने की कोशिश कर रहे हैं, संवारने की कोशिश कर रहे हैं। आपसे जानना चाहूँगी कि क्या आप भी मानते हैं कि गऊ को राष्ट्रमाता का दर्जा अब समय आ गया है, दिया जाना चाहिए?
देखिए, गौ सनातन संस्कृति में माता का दर्जा पाई हुई है, हम तो मानते हैं उनको।
जी जी, पूजनीय है जी।
सरकार अभी तक घोषित नहीं की है, सरकार जनता चुनती है।
हम्म
अगर अधिकतर लोगों ने जो गौ को अपना माता मानते हैं उन लोगों ने इस सरकार को चुना होगा, तो इस सरकार का धर्म बनता है कि गौ को राष्ट्रमाता का दर्जा दें। लेकिन अभी क्या चलता है, आप देखती हैं सोशल मीडिया पे क्या चल रहा है, गोबर भक्त।
हम्म गोबर भक्त।
ये हाँ, मतलब ये कोई बोले गोबर भक्त है, ये गोमूत्र भक्त है, ये गोबर खाने वाले लोग हैं। जैसे ही सनातन की बात आती है ट्रोल किया जाता है आपको। अब ट्रोल सिस्टम वन साइडेड नहीं है, अब हर साइड से ट्रोल हो रहा है, हर व्यक्ति ट्रोल हो रहा है। लेकिन मैं कहता हूं एक दूसरे को नीचा दिखाने से तो कुछ होने वाला नहीं है। क्या मुस्लिम गाय नहीं पालते? क्या क्रिश्चियन गाय नहीं पालते? क्या उनको दूध की ज़रूरत नहीं है? क्या वो दूध से बने हुए चीज़ें नहीं खाते?
हम्म
गौ हर तरीके से, पर वो समय एक समय कैसा था मैं आपको बता दूं। एक समय गौ और गौ वंश के ऊपर ही हमारी कृषि व्यवस्था आधारित थी। तब न ट्रैक्टर थे हमारे पास, न ये थ्रेशर थे, कुछ नहीं था।
जी।
बाद में यंत्रों का विकास हुआ। जैसे जैसे यंत्र का विकास हुआ तो मानवता और जीव के प्रति हमारी दया समाप्त होती गई।
जी।
अब गऊ को तो हम ही नहीं रख पा रहे हैं, बछड़ा होता है तो हम छोड़ देते हैं बाजारों में, अब कोई कसाई उठा के ले जाता है।
हम्म। हम्म।
तो गौ हत्या बंद करो ये कहने से तो कुछ होगा नहीं। क्या गौ और गौ वंश के लिए हमने ऐसा कोई उपाय किया है? क्या आज पंजाब में खेती चल रही है, पंजाब सबसे ज़्यादा हरित क्रांति को मानने वाला राज्य बन गया, लेकिन क्या यह सत्य नहीं कि उसी पंजाब से कैंसर की ट्रेनें चल रही हैं?
जी।
क्या ये पूछना नहीं चाहिए डब्ल्यू एच ओ को या भारतवंशियों को कि आपने इतना पैदा किया अनाज कि लोगों को कैंसर बांट दिए? आज आपने देखा होगा कई किसान ऐसे हैं जो सौ एकड़ में खेती करते हैं, कहते हैं कि इसको एक्सपोर्ट करना है, बाहर देना बेचने के लिए, और तीन एकड़ में खेती करते हैं, बोला ये ना इसमें हम खाद नहीं डालते, इसमें कोई रासायनिक चीज़ नहीं डालते, ये अपने परिवार के लिए रखे हैं। खुद के परिवार के लिए आप अमृत पैदा कर रहे हो और लोगों के लिए जहर पैदा कर रहे हो। ये कैसी मानवता है?
जी।
ये कैसी पढ़ाई हुई इस देश की? ये कैसी संस्कृति है? ये विश्वविद्यालय और विद्यालयों ने क्या पढ़ाया जिन्होंने मानवता संबंधी और मानवीय संवेदनाओं को नष्ट कर दिया?
हम्म।
व्यक्ति बेचना चाहता है दूसरों को मौत और अपने परिवार के लिए जिंदगी।
जी।
लेकिन हमारी मूर्खता कितनी है कि हम तो अनाज पैदा कर ले रहे हैं, लेकिन बाकी चीजें भी तो हमें खरीदनी पड़ रही हैं। वहां से आपको भी मिल रहा है मौत। इनडायरेक्टली हम एक दूसरे को बाज रहे हैं मौत। इसलिए मैंने भारत सरकार से मांग किया था कि बाकी सब गुनाहों और अपराधों की तरह मिलावटखोरी को सबसे बड़ा अपराध घोषित करिए, क्योंकि ये स्लो पॉइजन है जो हमारे छोटे-छोटे बच्चों को और हमें आपको मार रही है।
जी।
इससे बड़ी शत्रुता क्या हो सकती है कि आपको कोई अच्छे रैपर में, पैकेट में खूब बड़ा-बड़ा प्रचार करके सामान दे रहा है और वो आपके मौत का कारण बन रहा है। तो भारत सरकार को, चूंकि भारत सनातन संस्कृति का देश है, मैं विश्व की बात नहीं कर सकता, इस बात को पहले अडॉप्ट करना चाहिए कि मिलावटखोरी महाअपराध, और ये जो फांसी इत्यादि की बात करते हैं ना, यहां भी लागू करें कि मिलावटखोरी मतलब आपने तो कई लोगों को मार दिया। एक व्यक्ति किसी एक व्यक्ति को गोली मारता है तो एक मर्डर करता है, आपने तो करोड़ों लोगों को मरने पर मजबूर कर दिया, हर घरों में पहुंचा दिया मिलावट की चीजें, जहर पहुंचा दी, रासायनिक चीजें पहुंचा दी, पेस्टिसाइड्स पहुंचा दिए, तो आप तो मौत दे रहे हैं सबको।
हम्म। जी।
तो इस बात पर भारतीयों को, भारत की सरकार को और भारत की सनातन संस्कृति को चिंता करना चाहिए। मैं इसलिए बार-बार ये बात कह रहा हूं कि सबसे बड़ा कार्य सनातन संस्कृति अगर करेगी तो मनुष्य को बचाने का, मनुष्य को बढ़ाने का, मनुष्यता के लिए सनातन संस्कृति है।
हम्म।
मैं बार-बार अरब के लोगों से या वेटिकन में जो बैठे हैं उनसे भी, या मक्का मदीना में जो बैठे हैं उनसे, या हिब्रू भाषा का जो प्रयोग करते हैं उनसे, मैं यही कहना चाहता हूं कि सनातन संस्कृति जब आप पढ़ेंगे, जानेंगे, तो यह पर्यायवाची है।
जी।
सनातन मीन्स मानवता, मानवता मीन्स सनातन।
जी।
जैसे बोलते हैं ना वाटर, नीर, जल, पानी, वैसे कोई कहे सनातन मानवता।
हम्म।
हम क्या कहते हैं? धर्म की जय हो, अधर्म का नाश हो, प्राणियों में सद्भावना हो और विश्व का कल्याण हो।
जी। नाश हो।
आप बताइए कौन सा मजहब ऐसी बातें करता है, कौन सा पंथ ऐसी बातें करता है? इसलिए सनातन संस्कृति तो पूरे विश्व की संस्कृति है। वैसे ही गौ पूरे विश्व की माता, भारत की माता क्यों हो, भारतीयों की माता क्यों हो? मनुष्य मात्र के लिए गौ माता की आवश्यकता है। लेकिन हमें फिर से प्राचीन कृषि व्यवस्था लागू करनी चाहिए, जिससे गौ और गौ वंशों का हम आदर कर सकें। तब जरूरत थी हमें गौ वंशों की, अब जरूरत नहीं है, बोझ बन रहे हैं हमारे ऊपर, तो हम बाजारों में छोड़ रहे हैं और फिर उनको काटकर उनके मांस निर्यात कर दिए जा रहे हैं। गुड़ खाए और गुलगुला से परहेज नहीं चल सकता। सरकार को भी जागृत होना होगा और जनता को भी जागृत होना होगा। गौ भारत की माता हो, विश्व की माता हो, मैं ये पुरजोर तरीके से मांग करता हूँ।
हाँ, यही कारण है कि आज हम अपनी गौ माता को नहीं बचा पा रहे और जिसके चलते ज्योतिर्मठ के जो Shankracharya हैं Avimukteshwranand Saraswati, महाराष्ट्र में जाके उन्होंने ये बोल दिया कि अगर छप्पन इंच का सीना है किसी का तो वो सिर्फ आपके एकनाथ शिंदे हैं, क्योंकि वही हैं जिन्होंने अभी गाय को राज्य माता का दर्जा दिया है। छप्पन इंच का सीना, सीधा देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi पर हमला किया है।
अब देखिए, वो स्वामी जी हैं और प्रधानमंत्री जी हैं, उनके बीच में क्या रिश्ता है।
हम्म।
और इस देश में अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता इतनी है कि सब कोई सब कुछ बोल सकता है और तो धर्मपीठ पर हैं। अब उनका उनके साथ क्या संबंध है, उन्होंने क्या बोला, मैं इससे बहुत ज़्यादा इत्तेफाक नहीं रखता। मेरा ये मतलब है कि भारतीय सनातन संस्कृति के लिए अगर कोई व्यक्ति काम कर रहा है तो हमें उसे ट्रोल नहीं करना चाहिए, बल्कि हम हो सकता है कुछ पॉइंट्स हम बता रहे हों, कुछ कोई और धर्माचार्य बता रहा हो, कुछ कोई और पंथ का आदमी बता रहा हो, कुछ प्रधानमंत्री जी बड़े दिल से काम कर रहे हैं।
जी। जी। जी।
देखिए, प्रधानमंत्री जी की निंदा क्यों होनी चाहिए? एक व्यक्ति जिसने आज एक वार्ड पार्षद बन जाते हैं तो पत्नी कहाँ रहेगी, साला कहाँ रहेगा, बेटा कहाँ रहेगा, सबकी जुगाड़ विधायक हो गए तो उनका जुगाड़, अधिकारी हो गए तो जिस व्यक्ति ने अपने परिवार को परिवार नहीं समझा, जिस व्यक्ति ने कभी ना अपने भाइयों को, भाई लोग भी बीच बीच में कभी थोड़े बहुत नाराज हो जाते हैं कि हम तो कोटा सिस्टम ही चला रहे हैं, हम क्या करते हैं, तो ऐसे प्रधानमंत्री के ऊपर शंका करने का या संदेह करने का, अब इसमें कोई कहेगा कि प्रधानमंत्री के आप क्या आ, मतलब प्रचारक हैं?
जी। हम्म।
मैं कह रहा हूं क्या इस बात के लिए प्रचार उनका नहीं होना चाहिए कि उन्होंने केवल अपने हम दो हमारे दो या चार या अपने परिवार को परिवार नहीं माना, उन्होंने भारत के 140 करोड़ लोगों को अपना परिवार माना। इस बात के लिए हमें प्रसन्नता नहीं होनी चाहिए? तो इस बात का हमें सबको प्रचार करना चाहिए और प्रधानमंत्री जी जिन कार्यों को नहीं कर पा रहे हैं उसके लिए मुखर होकर निंदा करनी चाहिए।
जी बिल्कुल।
इसमें इसमें मतलब कोई व्यक्ति एक जगह पर बहुत अच्छा है, एक जगह पर बहुत अच्छा नहीं है, तो अगर हम बोलेंगे भी नहीं, बोलने के अधिकार भी हमारे पास नहीं होंगे, लेकिन जिस तलखी के साथ ये बातें की जाती हैं, देखिए ये तलखी समझता हूँ मैं, ये तलखी कैसी है।
हम्म।
ये कहा जा सकता है कि आ, भाई गऊ को माता उन्होंने घोषित कर दिया, राज्य माता, तो वहाँ के मुख्यमंत्री ने बहुत अच्छा कार्य किया, एकनाथ शिंदे जी ने, वो भूरी भूरी प्रशंसा के पात्र हैं।
जी।
पर इसको बहुत ज़्यादा तलखी के साथ या ट्रोल के शब्दों में न कहा जाए तो भी बहुत अच्छा हो सकता है। 2014 के बाद भारत सनातन संस्कृति को जानने लगा, मानने लगा। क्या इस बात के लिए सराहना नहीं होनी चाहिए उनके?
बिल्कुल।
वो बच्चों के साथ खड़ा होकर के बच्चों की बात करते हैं, सनातन संस्कृति की बात करते हैं, वो जाते हैं केदारनाथ में, वो जाते हैं नेपाल में और जाकर के पशुपतिनाथ का पूजा करते हैं, घंटों अपने रिचुअल्स का पालन करते हैं। आज की दुनिया में सभी बच्चों को और भारतवासियों को ये ज्ञान देते हैं कि आप कितने भी बिजी हो, पर अपने रिचुअल्स, अपनी संस्कृति, अपने धर्म के ऊपर आस्था रखो। इस बात के लिए उनकी प्रशंसा भी होनी चाहिए। हाँ, जहाँ जहाँ लगता है कि और वो कुछ कर सकते थे, नहीं कर रहे हैं, तो ज़रूर उनको संदेश भेजना चाहिए और कहना चाहिए कि आप ये कर सकते थे, आप नहीं कर रहे हैं, बाद में समय नहीं मिलेगा, ये कह सकते हैं। पर मैं तलखीपूर्ण भाषा का समर्थन नहीं करता किसी के प्रति, न भारत के प्रधानमंत्री के प्रति। जिस समय शंकराचार्यों ने राम मंदिर का मुद्दा आया था, वो नहीं गए थे, उस समय भी मैं शंकराचार्य के पक्ष में खड़ा था कि सनातन धर्म की रीढ़ हैं शंकराचार्य, और शंकराचार्य को हम सभी लोग मानते हैं, धर्माचार्य को सभी लोग मानते हैं, हम उनकी निंदा नहीं कर सकते हैं।
हम्म। जी। हम्म।
वो आए नहीं आए, वो उनका विवेक, क्योंकि यहाँ कुछ भी हमारे यहाँ फतवा जारी नहीं होता, हमारे यहाँ विवेक से चलते हैं।
हम्म। जी। हम्म।
बिनु सतसंग विवेक न होई, राम कृपा बिनु सुलभ न सोई। हमें तो सत्संग से विवेक मिलता है।
जी।
विवेक ने कहा शंकराचार्यों का कि मुझे नहीं आना है, वो नहीं आए। प्रधानमंत्री का विवेक कहा कि नहीं, राम मंदिर का उद्घाटन हो जाना चाहिए, तो उन्होंने कर दिया। तो ये तो अपने अपने विवेक की बात है। अब क्या सत्य क्या असत्य ये जनता निर्णय करेगी, और जो किए हैं वो निर्णय करेंगे।